दोस्तों अब तक मैंने आप लोगों के साथ जो है मिंत्रा मॉल के नाम पर चल रही लगबग 45 से ज़्यादा वेबसाइटों की जानकारिया अल्रेडी सेयर कर दिया हुआ है इसमें की लोगों को पार्ट टैम जॉब का ओफर दिया जा रहा था ऐसे में ये लिस्ट खत्म होने का नाम ने लेड़ी है आए दिन मुझे किसी न किसी नई वेबसाइट को ले करके पता चल जाता है कोई नए सबस्क्राइबर सेयर कर देते हैं कि देखे भाई ये वेबसाइट भी मिंत्रा मॉल के नाम पर चल रही थी पार्ट टैम जॉब का और नहीं भेजा जा रहा है इन वेबसाइटों को ले करके हलाकि एक और नहीं वेबसाइट के बारे में मुझे पता चला है जिसके लिए मैं इस आवेडनिस वीडियो को बना रहा हूँ 5z3ac.com इस वेबसाइट का लिंक है और आप इसका इंटरफेस भी देख सकते हैं एक उसी की तरह 60 रुपे यहां भी जो है मुझे मिला हुआ है नीचे स्क्रॉल करने पर डिपोजिट विड्ड्रॉग के प्रूफ इन लोगों ने लगाए होते हैं और नीचे स्क्रॉल करने पर पार्टनर्स का नाम 100-1 लग तक के डिवी चार्जेस 15 टास्क 60 मिनट की टाइमि और अच्छे में यह जो हुआ पुरानी वैबसाइटों को बंद कर देते हैं 90 इन वैबसाइटों की टास्प्रोफ करते रहते का हैं आप लोगोंसे मरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप मेंसे कोई भी अपने पैसी को इन वैबसाइटों में इन वेर्फ ट्रॉज्ट में इन लिए आप लोग को मना करता रहता हूं कि अपने पैसी को जो है आपको इन्वेस्टमेंट तो करना ही नहीं है और यहां से जो है विड्रॉब भी नहीं लेना है बहुत लोगों के साथ जो है यह प्रॉब्लम हुई है उनका बैंक एकाउंट तक फ्रिज हो गया किसलिए ऐसा ह होता है उसको अगर आपको डिटेल में जाना है तो एक लास्ट वीडियो यहां पर लगाऊंगा लास्ट में उसको जरूर से देख लीजिए अब अगर आपने पैसे को आल्रेडी इन्वेस्टमेंट कर दिया इस वेवसाइट में तो मैं आपसे ही कहना चाहता हूं कि आपक लिए प्रफ करने की बात करेंगे या फिर 15-20% टेक्स की डिमांड करेंगे कि टेक्स पे करो तो विड्रॉ मिलेगा नेक्स टास्क कम्प्लीट करो तो विड्रॉ मिलेगा यह प्रीमियम टास्क है इन सभी बातों में बिल्कुल भी मत आईएगा आपको जो हैं साइबर क्रा इन में आपको जो हैं मैंसन करना है सभी ट्रांजेक्शन की डिटेल्स वगेरा कि किस तरीके से आपने ट्रांजेक्शन किया कितना कितना इमांट का किया सभी चीज़ें इसके अलावा जो हैं अगर 24 गंटे पूरे नहीं हुएं लास्ट ट्रांजेक्शन को किये हुए तो ऐसे में आप गूगल पे फोन पे पेटियम जिससे भी ट्रांजेक्शन किये हो उसके कस्टमर के नमर पर बात कीजिए या फिर में बैंक के कस्टमर के नमर पर आपको बात करनी है और उन से रिक्वेस्ट करना है कि सर जो ट्रांजेक्शन मैंने किया था उसमें मेरे साथ जो फ्रॉड हो चुका है उस ट्रांजेक्शन अमाउंट को आप प्लेस रिवर्स करवा दीजिए सो फिलहाल यही दो तरीका है दोस्तों जिसको आपको ट्राई करना है इसके अलावा और कोई भी उपाई नहीं है और किसी के भी मनी रिकवरी वाली बात में बिलकुल भी मत आईएगा किसी को भी मनी रिकवरी के लिए पैसा बिलकुल भी मत दीजिएगा So I hope आप लोग मेरी बात समझ चुके हैं अब मैं मिलता हूँ आफसे next awareness वीडियो में अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe कर लीजिए ताकि next awareness वीडियो कल ही आपको देखने को मिल जाए और अगर आपके साथ भी किसी भी तरीके का कोई भी online scam हो है आप share जरूर कीजिएगा चलिए मिलता हूँ next awareness वीडियो में फिलाल यहाँ पर दो वीडियोस मैंने लगा दिया है आप अपने जरौत के सबसे देख लीजिएगा थैंक्यू सो मच